हाई प्रेंड्स स्वागत है आपका पिक्कू वीडियोस में इस रेसिपी के लिए हमें चाहिए मैदा एक कप कौन फ्लार वन फोर्थ कप चावल का आटा टू टेबल स्पून नमक स्वाद के अनुसार लाल मिर्ज पौडर टू पॉण फाइट टीस्पून लसन अद्रक पेस्ट हाफ टीस्पून धनिया और करी पत्ता हमें से बारिक से काट लेंगे अब गोबी के फूल 15-20 लेंगे या हाफ कप लेंगे शिमला मिर्ज के तुकडे 15-20 या हाफ कप प्यास के तुकडे 15-20 लेंगे या हाफ कप पत्ता गोबी के फूल तुकडे हम 15-20 लेंगे पहले एक बाउल में मैदा, कौन फ्लार, चावल का आटा, नमक, लाल मिर्ज पाउडर, अद्रक लसन पेस्ट, धनिया और करी पत्ता डालेंगे अब इसे मिक्स कर लेंगे अब पानी डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे ध्यान रिखेगा, बैटर जादा थिक भी ना होना चाहिए, और जादा थिन भी नहीं होना चाहिए अब एक पतिले में पानी गरम करके, उसमें नमक, गोबी के फूल डालकर उबाल लेंगे चालने से पानी को निकाल देंगे एक कडाई में गरम, तेल गरम कर लें पहले गोबी के फूल को बैटर में डिप करेंगे, और तेल में फ्राइ करेंगे भूरा होने तक तेल में फ्राइ करेंगे, इससे हमारी डिस अच्छे से क्रिस्पी होगी और क्रंची होगी अब सिमला मिर्ज को बैटर में डिप करेंगे, और तेल में फ्राइ करेंगे बूरा होने तक तेल में फ्राइ करेंगे अब प्यास को बैटर में डिप करेंगे, इससे भी सेम तेल में फ्राइ करेंगे बूरा होने के बाद इसे निकाल देंगे अब पत्ता गोबी को बैटर में डिप करेंगे और तेल में फ्राई करेंगे जब तक ये बूरा नहीं हो जाते एक टूथपिक में पहले फ्राई किया हुआ पत्ता गोबी ओनियन, सिमला, गोबी के फूल इंसाट करेंगे जिससे हमारी डिच डेकोरिटिव लगेगी और टूथपिक से खाने में आसानी होगी उस पर थोड़ा सा पेरी-पेरी पाउडर या चाट मसाला छिड़केंगे शाम के वक्त का बेस्ट क्रिस्पी और क्रंची स्नैक्स कैसा लगा कमेंट बॉक्स में हमें जरूर शेर कीजेगा तेंक यू